नमस्क्राइब दोस्तों मेरा नाम है करन और आप मेरे साथ देख रहा हूँ, Plastotech the world of plastics तो दोस्तों आज जैसा कि आप सामने देख पा रहे होगे कि यह आपका Vernier Caliper है जैसा कि आप देख रहे हो कि Vernier Scale कह सकते हो, Caliper कह सकते हो तो वर्नियर कलीपर का इस्तमाल क्यों किया जाता है वर्नियर कलीपर का इस्तमाल डाइमेंशन निकालने के लिए किया जाता है जिसमें आपकी थिकनेस हो गई क्या आपके प्रोड़िक क्या थिकनेस है क्या उसकी डेफ्थ है क्या हाइट है बहुत सारी चीज़ें आप इससे मेजर कर सकते हूं तो दोस्तों यह important topic है इसमें मैं बहुत detail मैं आपको यह नहीं बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें इसमें हैं बट मैं सबसे important चीज़ सिखाऊंगा आपको कि vernier की reading कैसे करी जाती one year scale से आप किस तरह से आप नाप सकते हो किस तरह से reading कर सकते हो क्या इसका least count होता है यह सारी चीज़ें मैं आपको अभी समझा दूगा ताकि आपका time waste नहों और जो important है जानना वहीं मैं बताता हूं इसलिए चलिए शुरुआत करते वीडियो की थोड़ा से जूम करते हैं इस निकालोगे जैसे कि आपका bottle cap है और आपकी अंदर की diameter निकालना जाते हो क्या distance है तो यहां से आप diameter निकाल सकते हो चलिए suppose हमने यहां तक आपका कोई भी object है जिसकी थिकने समय निकाल ली है तो हमने इस तरीके से उस object को यहां पे fix कर दिया अब चलिए पहली reading पे चलते हैं पहली reading होती है हमारी main scale जिसमें आप देखिए 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 इस तरीके से लिखा हुआ है 100, 110, 120 तो यह है हमा इसलिए हम क्या लेंगे यहां पे हमने लिया 10, 10 हमने आप देखिए उपर red mark से 10 हमने ले लिया अब आया plus 2, plus 2 कहां से आया तो फिर आप देखिए 10 के आगे क्या है जो दूसरी reading है हमारी देखिए 10 के बीच में जो points है 1, 2 मतलब 2 और 3 point के बीच में जहां पे blue mark है आपका त देखिए plus 0.60 लिखा है यह कैसे आया तो आप यहां पे देखिए जो जहां पे यह वाली scale है आपकी इस जगहां से हम चलेंगे तो यहां पे आप 6 number जो देख रहे है इसमें क्या है कि जो आपकी small scale है जो उपर लगी है main scale के base scale से वहां पे आप देख सकते कि number जो है 6 number ऐसा ह है जिसमें इसकी जो main scale है और जो small scale है दोनों की line match खा रही है आप यहां पर देख सकते है 6 line है यह दोनों black और blue line मिल रही है आपस में बाकी आप किसी भी number पर देखोगे तो match नहीं खा रही है तो जहां पे मिलता है जैसे कि मिला तो यह 6 mm है तो हमने क्या किया इस पे least count है तो least count कितना था जैसे हमाई इस scale का least count है 0.1 mm तो इस 6 को हम least count मतलब 0.1 mm से multiply कर देंगे जैसे ही multiply करेंगे 0.60 आ गया हम तीनों को total करेंगे और आपकी जो dimension होगी जो thickness होगी product की वो होगी 12.60 mm चलिए आगे बढ़ते कुछ और देखते है चलिए एक और product हमने लगा या फॉर तो कुछ और product हमने लगाया जैसे कि इस तरीके से हमने thickness निकालने के लिए आप imagine करिए कि यहाँ पे एक कोई product है जिसकी thickness हमें निकालने ही तो पहला number आप देखिए 20 से 30 के बीच में है तो सबसे पहला number हमने क्या लिया 20 ले लिया फिर अब count करिए 1,2,3,4,5,6 और 7 के इसलिए हम इसमें six number लेंगे six हमने लिया और अब जो third reading है हमें पता करना कौन सी line main scale मतलब base scale और छोटी scale से match खा रही आगे बढ़ते हुए हम उसी क्रम में चलेंगे तो आप यहाँ पे देखेगा 8.5 जो 85 है 8 और 5 जो है यहाँ पे जो है वो मिल जा रहा है तो इसको हम multiply कर लेंगे 8.5 को into 0.1 जो कि हमारा least count है तो क्या जाएगा 0.85 mm और तीनों को चोड़ देंगे तो 26.85 mm के लगभग आपका जो reading है वो आके तयार हो जाएगी तो दोस्तों यह है हमारा वर्नियर कलीपर इस तरीके से हम नापते हैं और बहुत सारी चीजे हैं जैसे कि आप देख लही पीछे की तरफ से यह देख सकते हैं पीछे की तरफ तो इससे आप उसी इसी फार्मूले से आप इसकी depth भी निकाल सकते हैं किसी भी चीज़ की यह वर्नियर काफी स्केल आसान था मैंने कहा चलिए समझा देता हूं आसान तरीके से क्योंकि बहुत complicated बना देते हैं यहां पर 40 से 50 के बीच में पहली जहां पर पहला 0 काउंट होता है हमारा वो 40 और 50 के बीच में इसलिए हमने 40 लिया अब दूसरा देखिए 1,2,3,4,5,5 के जस्ट पहले है थोड़ा इसलिए हमने कौन से रीडिंग ली नेक्स रीडिंग हमाई 4 आई अब तीसरी रीडिंग क कर दिया लीस्ट काउंट से धिधान की लास्ट वाला जो नंबर था उसी को इंटू करना है लीस्ट काउंट से जो की आपकी लीस्ट काउंट होगी स्केल की इस स्केल की लीस्ट काउंट 0.1 mm है तो हमने मल्टिप्लाई कर दिया तो 0.60 आगया टोटल कर दिया रीडिंग त इंट्रेस्टिंग कंटेंट्स आपको मिलते रहेंगे जुड़े रही है सिर्फ प्लास्टो टेक दवर्ड आफ प्लास्टिक से बेल की घंटी दबा के ताकि आप नोटिफाइड रहे हैं जब कोई भी विडियो डालें थैंक यू और हैव अग्रेट डें इंज्वा दे